बच्चों welcome to video lecture number two. इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं कि जो हमारा रिडक्शन करना है, ये कोई एक्चुअल में कोई बहुत बड़ा टॉपिक है नहीं, बट ये ऑलरेडी पता है तुम्हें, बट एक मिनट का टाइम लेके इसको दोबारा एक बार क्लियर कर देते हैं कि अगर मान लो कि हमारा कोई भी लाइन है वो कार्टेशियन फॉर्म से हमें अगर किसमें चेंज करना है, कार्टेशियन टू वेक्टर, कार्टेशियन से अगर हमें लाइन के इक्वेशन को वेक्टर फॉर्म में कन्वर्ट करना है, मतलब कहने का ये है कि हमारे पास मान लो कि लाइन ऐसे दे रखा है, ये ऑलरेडी पता होगा तुम्हें, y minus y one upon b और ये दे रखा है z minus z one upon c, ये हमारे पास कोई लाइन का इक्वेशन दे रखा है। अब मैं तुम्हें बोलूँ कि ये किस फॉर्म में, सबसे पहले इसको देख के समझ में आ जाना चाहिए कि ये कार्टेशियन फॉर्म में, एक तो ये समझ में आना चाहिए। दूसरी बात क्या है कि ये लाइन का फॉर्मेट क्या है, ये फिर तुम ऐसे समझ सकते हो कि ये लाइन पे कंडीशन क्या गिवन है। पहला कंडीशन गिवन है कि लाइन पे जो फिक्स पॉइंट है उसका कोऑर्डिनेट ये दे रखा है x one y one z one, ठीक है। और लाइन का जो डायरेक्शन रेशियो है, या तो मैं बोलूँ कि लाइन का डायरेक्शन रेशियो, या मैं क्या बोलूँ कि लाइन के जो पैरेलल वेक्टर है उसका डायरेक्शन रेशियो क्या है, ये ए बी सी। अगर ये बात समझ में आ रही है तो अब अगर मैं बोलूँ कि इसे वेक्टर फॉर्म में कन्वर्ट करो तो वेक्टर फॉर्म में क्या होता है, क्या होता है वेक्टर फॉर्म, यही होता है ना, r is equals to A plus lambda B vector, ठीक है। अब r is equals to A क्या हमारा लाइन पे फिक्स पॉइंट का पोजीशन वेक्टर, और फिक्स पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या है x one y one z one, तो फिक्स पॉइंट का पोजीशन वेक्टर क्या हो जाएगा, x one i cap plus y one j cap plus z one k cap plus lambda. अब बी वेक्टर, बी क्या है हमारा, यहाँ पे देखो एक्चुअल में मैंने बी वेक्टर भी ले लिया और यहाँ पे बी डायरेक्शन रेशियो भी ले लिया। तो एक काम करते हैं, कंफ्यूजन से बचने के लिए इसे हम लोग एक मिनट के लिए एम वेक्टर बोल देते हैं, ठीक है। तो एम वेक्टर क्या हो जाएगा, लाइन के पैरेलल जो वेक्टर उसका डायरेक्शन रेशियो क्या ए बी सी है, तो यहाँ पे लिखते हैं ना, यही एम वेक्टर है ना लाइन के पैरेलल वेक्टर, तो ये क्या हो जाएगा A I cap plus B J cap plus C K cap. मतलब क्या किया हमने, मतलब हमने वेक्टर फॉर्म की क्या कन्वर्ट कर दिया, कार्टेशियन फॉर्म से वेक्टर फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। ये तो ऑलरेडी पता होगा, vector form to Cartesian form, vector form से कार्टेशियन फॉर्म में।
हम लोग क्या करने जा रहे हैं, मान लो कि हमारे पास एक कोई वेक्टर दे रखा है r vector is equals to A vector plus lambda B vector. अब ये किस फॉर्म में दे रखा है, ये तो हमारे पास दे रखा है ना वेक्टर फॉर्म में। अब अगर हमें इसे कार्टेशियन फॉर्म में कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे, जहाँ पे ये भी दे रखा है वेयर ए वेक्टर जो है हमारा वो दे रखा है, अगर suppose that x one i cap y one j cap plus z one k cap and जो बी वेक्टर दे रखा है, मान लो बी वेक्टर दे रखा है A one i cap plus B one j cap plus C one k cap. अब अगर मैं बोलूँ कि इसे कन्वर्ट करो, किसमें कन्वर्ट करो, वेक्टर फॉर्म में, ये कार्टेशियन फॉर्म में कन्वर्ट करो, तो एक तो यहाँ पे सिंपल सा एक लाइन में कन्वर्ट कर सकते हो, एक्स माइनस फिक्स पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट, फिक्स पॉइंट का पोजीशन वेक्टर क्या है ए, तो फिक्स पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x one y one z one. और जो हमारा पैरेलल वेक्टर है, लाइन के जो पैरेलल वेक्टर, उसका डायरेक्शन रेशियो क्या हो जाएगा, A one B one C one हो जाएगा। तो एक लाइन में तुम कर सकते हो x minus x one upon A one, ये क्या हो जाएगा y minus y one upon B one, और यहाँ पे क्या हो जाएगा z minus z one upon C one. ऐसे भी लिख सकते हो, या फिर तुम क्या कर सकते हो, आर वेक्टर की जगह क्या लिखेंगे, x i cap y j cap plus z k cap, और ए वेक्टर क्या लिखा है, यही लिखा है ना, x one i cap plus y one j cap plus z one k cap plus lambda, और बी वेक्टर क्या है हमारा, A one i cap plus, मतलब वैल्यू हमने प्लग कर दिया, यहाँ पे ये सी वन है, सी वन के कैप, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, x one plus lambda A one i cap क्या हो जाएगा, y one plus lambda B one j cap, और यहाँ पे क्या हो जाएगा z one plus lambda C one k cap, और यहाँ से क्या हो जाएगा ये x i cap y j cap plus z k cap. बस कॉफिशिएंट इक्वेट कर लो, तो एक्स इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, x one plus lambda A one, y क्या हो जाएगा y one plus lambda B one, और जेड क्या हो जाएगा z one plus lambda C one. तो यहाँ से क्या हो गया x minus x one upon A one क्या हो जाएगा y minus y one upon B one is equals to z minus z one upon C one, ये लैम्डा के इक्वल हो जाएगा। यही लाइन का इक्वेशन आ गया। तो इतना करना नहीं है, ये तो मैंने ऐसे करके दिखा दिया, करना नहीं है। हम तो डायरेक्ट एक लाइन में इक्वेशन लिखेंगे।
क्योंकि अगर हमारे पास ये वेक्टर फॉर्म में गिवन है ना, और यहाँ पे जो फिक्स पॉइंट है उसका पोजीशन वेक्टर दे दिया, और जो हाँ लाइन के पैरेलल वेक्टर है उसका डायरेक्शन रेशियो भी दे दिया A one B one C one तो हो गया बस, क्या दिक्कत क्या है? हमें पता है x minus x one y minus y one z minus z one जिसमें x one y one z one क्या होता है? फिक्स पॉइंट का कोऑर्डिनेट और उसके नीचे हम लोग क्या लिखते हैं? जो लाइन के पैरेलल वेक्टर उसका डायरेक्शन रेशियो जो कि A one B one C one already given है। तो ये तो कहने को इतना हमने पूरा वैल्यू प्लग करके निकाला, बट इतना करना नहीं होता है। ठीक है, अब कुछ क्वेश्चंस करते हैं। बच्चों क्वेश्चन नंबर वन में क्या बोल रहा है कि find the vector equation of a line line का वेक्टर इक्वेशन निकालो, जिसका ये पोजीशन वेक्टर दे रखा है which passes through a point एक पॉइंट से पास कर रहा है जिसका ये पोजीशन वेक्टर दे रखा है, और and is in the direction of this मतलब लाइन के जो पैरेलल वेक्टर उसके डायरेक्शन दे रखा है। Also reduce it to Cartesian form ये तो बस A B C D question है। वेक्टर का इक्वेशन क्या होगा? R vector is equals to सबसे पहले हम लोग अगर वेक्टर फॉर्म में आर इज़ क्या होता है? A vector plus lambda B vector यही होता है ना? तो आर वेक्टर क्या हो जाएगा? ए वेक्टर क्या दे रखा है? यही दे रखा है ना? Two i cap minus j cap plus four k cap plus lambda और बी वेक्टर क्या दे रखा है? I cap plus j cap minus two k cap तो ये तो वेक्टर फॉर्म में आ गया। अब इसको कार्टेशियन इक्वेशन में कन्वर्ट करना है। एक तो रास्ता ये है कि तुम आर वेक्टर को लिख लो x i cap plus y j cap plus z k cap ऐसे लिख लो। और यहाँ पे क्या लिख लो? Two plus lambda i cap plus minus one plus lambda j cap और प्लस क्या लिख लोगे? Four minus two lambda k cap ऐसे लिख लो। फिर कॉफिशेंट इक्वेट कर दो। कॉफिशेंट इक्वेट करोगे तो एक्स का वैल्यू क्या होगा? टू प्लस लैम्डा फिर वाई का वैल्यू क्या होगा? माइनस वन प्लस लैम्डा और z का वैल्यू क्या होगा? फोर माइनस टू लैम्डा तो यहाँ से हमें इक्वेशन क्या आ जाएगा? X minus two upon one is equals to y plus one upon one is equals to z minus four upon minus two ये आ गया कार्टेशियन इक्वेशन में। बट ये वाला जो स्टेप है ना, ये हम करेंगे नहीं, ठीक है? ये करेंगे नहीं, हम तो डायरेक्ट लिखेंगे। कैसे? X माइनस एक्स वन मतलब जो फिक्स पॉइंट है उसका कोऑर्डिनेट क्या होगा? अब तुम यहाँ देखो, जो फिक्स पॉइंट है उसका ये पोजीशन वेक्टर दे रखा है, जो फिक्स पॉइंट है उसका ये पोजीशन वेक्टर दे रखा है ना तो फिक्स पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या होगा? Two minus one and four, यही होगा ना? तो x minus two क्या होगा? Y minus y minus of minus one और क्या होगा? Z minus four ये तो हो गया हमारा। उसके बाद क्या? जो लाइन के पैरेलल वेक्टर है, उसका डायरेक्शन रेशियो तो यही है ना पैरेलल वेक्टर इसका डायरेक्शन रेशियो क्या है? One one and minus two sorry direction ratio ठीक है वन वन माइनस टू तो यहाँ पे लिख दिया वन वन माइनस टू देखो, एक सेकंड में आंसर आ गया। ये सब काम हम इतना करेंगे नहीं। करना चाहो तो कर सकते हो कैलकुलेशन बढ़ेगा बट ऐसा सच करने की ज़रूरत है नहीं, ठीक है ना? देखो क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर टू में। क्वेश्चन नंबर टू में बोल क्या रहा है कि find the vector equation of a line through the point this and this इन दोनों पॉइंट से पास करने वाले लाइन का वेक्टर इक्वेशन लिखो also find its Cartesian equation Cartesian equation भी लिखो। पहला पॉइंट क्या दे रखा है? Three four minus seven fix point दूसरा फिक्स पॉइंट क्या दे रखा है? वन माइनस वन सिक्स तो पहले फिक्स पॉइंट के पोजीशन वेक्टर को हमने ये बोला, वो क्या हो जाएगा? बस i cap j cap k cap लगा दो minus seven k cap and दूसरे पॉइंट के, दूसरे फिक्स पॉइंट के पोजीशन वेक्टर को हमने बी वेक्टर बोला, ये क्या हो जाएगा? I cap minus j cap plus six k cap. Vector equation क्या होता है? R vector is equals to A vector plus lambda B vector minus A vector, यही होता है ना? तो यहाँ पे ले लो, R vector is equals to A vector क्या होगा? Three i cap four j cap minus seven k cap plus lambda B vector क्या है हमारा? I cap minus j cap plus six k cap minus A vector. A vector क्या हमारा? Three i cap plus four j cap minus seven k cap. ये तो हो गया हमारा वेक्टर इक्वेशन, ठीक है। इसको चाहो तो तुम थोड़ा बहुत सिंप्लीफाई भी कर सकते हो। Three i cap plus four j cap minus seven k cap plus lambda, और यहाँ पे क्या होगा? One minus three minus two i cap minus one minus four minus five j cap six plus seven thirteen k cap. ऐसे लिख सकते हो। ये वेक्टर इक्वेशन हो गया, लाइन का वेक्टर इक्वेशन हो गया which passes through the two fix point. अब अगर तुम्हें बोले कि कार्टेशियन इक्वेशन लिखो तो एक काम तुम यहाँ से क्या कर सकते हो, इस वेक्टर इक्वेशन से डायरेक्ट कार्टेशियन इक्वेशन में लिख सकते हो। कैसे? आर वेक्टर को तुम क्या लिखो, x i cap plus y j cap plus z k cap, ये आर वेक्टर को लिख लो। और यहाँ सिंप्लीफाई करोगे तो क्या होगा, three minus two lambda i cap, क्या होगा, four minus five lambda j cap, और क्या होगा, minus seven plus thirteen lambda k cap, ऐसे हो जाएगा।
अब कॉफिशिएंट इक्वेट कर दो तो क्या हो जाएगा? X is equals to क्या होगा? Three minus two lambda y क्या हो जाएगा? Y is equals to four minus five lambda and z क्या हो जाएगा? Minus seven plus thirteen lambda. तो यहाँ से क्या हो जाएगा? X minus three upon minus two is equals to y minus four upon minus five is equals to z plus seven upon thirteen is equals to lambda. तो यही हमारा आ गया ना, क्या आ गया ये? ये हमारा आ गया कार्टेशियन इक्वेशन। बट ये जो दो स्टेप है ना, ये करने की ऐसा ज़रूरत है ही नहीं हमें। तो बहुत सिंपल सी बात है, क्या पता है पहला फिक्स पॉइंट क्या है? पहला फिक्स पॉइंट है three four minus seven, three four minus seven. दूसरा फिक्स पॉइंट क्या है? दूसरा फिक्स पॉइंट हमारे पास one minus one six, one minus one six. Equation क्या होता है? एक्स माइनस, पहला जो पॉइंट है ना, एक्स वन का काम क्या कर रहा है, पहले फिक्स पॉइंट का x coordinate three upon x two minus x one, x two one ले लिया, वन माइनस थ्री। फिर क्या है, वाई माइनस वाई वन क्या होगा, four upon y two minus y, y two minus y one, तो माइनस वन माइनस फोर। फिर क्या होगा, z minus of minus seven upon z two minus z one, तो six minus of minus seven. तो इक्वेशन आ गया यार, x minus three upon minus two क्या हो जाएगा, y minus four upon minus five, और ये हो जाएगा z plus seven upon thirteen. यही आया ना इक्वेशन, ये आ गया डायरेक्ट। ठीक है, यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम है नहीं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है हमारे पास, क्या दे रखा है कि कार्टेशियन इक्वेशन लाइन का दे रखा है। क्या है, six x minus two is equals to three y plus one is equals to two z minus two. क्या बोला है, फाइंड इट्स डायरेक्शन रेशियो। बोला है कि लाइन का डायरेक्शन रेशियो निकालो। अब लाइन का डायरेक्शन रेशियो निकालो, इसका क्या मतलब है? लाइन का डायरेक्शन रेशियो निकालने का मतलब ये है कि लाइन के जो पैरेलल वेक्टर है ना, उसका डायरेक्शन रेशियो निकालो, ये मतलब है। ठीक है, ये कार्टेशियन फॉर्म जो है ये नॉन स्टैंडर्ड फॉर्म में दे रखा है, तो इसको तुम कैसे चेंज करोगे? इसको चेंज करने के लिए सबसे पहले तुम क्या करो कि इसमें से सिक्स कॉमन लो, तो क्या हो जाएगा, x minus two by six, यहाँ से थ्री कॉमन लो तो क्या हो जाएगा, y plus one upon three, और यहाँ से टू कॉमन लो तो ये क्या हो जाएगा, जेड माइनस वन, ऐसे हो गया। अब इसको तुम क्या लिख सकते हो, अब तुम ये बताओ कि यहाँ पे जो सिक्स है और जो थ्री है और जो टू है, इसका एलसीएम क्या होता है? एलसीएम सिक्स होता है। तो हम लोग क्या करेंगे, इस इक्वालिटी को सिक्स से डिवाइड कर देंगे। तो क्या हो जाएगा? X minus one upon three upon one और यहाँ क्या हो जाएगा? Y plus one upon three upon two और ये क्या हो जाएगा? Z minus one upon three ऐसे हो जाएगा। अब इसको हम ऐसे लिख सकते हैं x minus one upon three upon one is equals to y minus of minus one upon three upon two और ये क्या हो जाएगा? Z minus one upon three अब देख लो ये किस फॉर्म में आ गया तो स्टैंडर्ड फॉर्म में आ गया। अब यहाँ पे ये जो वन अपॉन थ्री लिखा है, ये वन अपॉन थ्री क्या है? लाइन पे जो फिक्स पॉइंट है ना, उसका coordinate one upon three minus one upon three और ये वन क्या है? लाइन पे जो फिक्स पॉइंट है उसका कोऑर्डिनेट दे रखा है। और ये वन टू थ्री क्या है? लाइन पे जो पैरेलल वेक्टर है ना, उसका डायरेक्शन रेशियो। तो अगर मैं बोलूँ कि फिक्स पॉइंट का पोजीशन वेक्टर क्या होगा? फिक्स पॉइंट के पोजीशन वेक्टर को हमने ये माना तो क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा one upon three i cap minus one upon three j cap plus k cap. जो फिक्स पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या मिला हमें? यही मिला ना, one upon three minus one upon three and one. तो फिक्स पॉइंट का पोजीशन वेक्टर ये हो गया। और जो लाइन पे पैरेलल वेक्टर है उसका डायरेक्शन रेशियो क्या है? वन टू एंड थ्री। तो पैरेलल वेक्टर क्या बन जाएगा? I cap plus two j cap plus three cap, three k cap. Vector form में लिखना है तो क्या होता है? R is equals to A plus lambda B. A vector क्या हमारा? One upon three i cap minus one upon three j cap plus k cap plus lambda. B vector क्या लिखेंगे? I cap plus two j cap plus three k cap. ये हो गया हमारा वेक्टर फॉर्म। ये लाइन जो है ये हमारा वेक्टर फॉर्म में आ गया, ठीक है ना। बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाओ। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या बोल रहा है कि show that the points with the position vector. हमारे पास तीन पॉइंट्स दे रखा है, जिसका पहले पॉइंट का पोजीशन वेक्टर ये है, दूसरे पॉइंट का ये पोजीशन वेक्टर और ये तीसरे पॉइंट का पोजीशन वेक्टर है। हमें क्या प्रूफ करना है कि ये दोनों सॉरी ये तीनों पॉइंट्स जो है ना कोलिनियर है। कोलिनियर है इसका क्या मतलब है? एक लाइन पे लाई कर रहा है, सिंपल सी बात है। तो कैसे प्रूफ करेंगे? प्रूफ करने के लिए बहुत सारे ऑप्शन है। पहला क्या है कि तुम कोई भी दो पॉइंट को उठा के ना, कोई भी दो पॉइंट को उठा के एक लाइन का इक्वेशन लिख लो और दिखा दो कि तीसरा पॉइंट उसको सेटिस्फाई कर रहा है, तो प्रूफ हो जाएगा। मान लो कि हमने इस पॉइंट और इस पॉइंट को उठा के एक लाइन का इक्वेशन लिख लिया, उसके बाद दिखा दिया कि ये पॉइंट जो है उस लाइन को सेटिस्फाई कर रहा है, तो तीनों पॉइंट्स कोलिनियर हो जाएँगे। एक तो ये रास्ता है। दूसरा रास्ता क्या है कि जैसे मान लो कि ऐसे देख लो, मान लो ये पी पॉइंट है, इसका पोजीशन वेक्टर क्या है? Five i cap plus five k cap.
ठीक है ना? मान लो ये क्यू पॉइंट है, इसका पोजीशन वेक्टर क्या है? Two i cap plus j cap plus three k cap और ये पॉइंट आर है, इसका पोजीशन वेक्टर क्या है? Minus four i cap plus three j cap minus k cap. अब तुम यहाँ से क्या करो, दिखा दो कि पी क्यू वेक्टर, ये पी क्यू वेक्टर और ये जो क्यू पी वेक्टर है, ये पैरेलल वेक्टर है, दिखा दो। Sorry P Q and Q R ये पैरेलल वेक्टर है, ये दिखा दो। तो बट ये जो पॉइंट क्यू है ये तो दोनों वेक्टर पे लाई कर रहा है, तो फिर ये तीनों पॉइंट्स कोलिनियर हो जाएगा। ये भी एक रास्ता है। चलो मेथड वन करते हैं। मेथड वन क्या है, कोई भी दो पॉइंट को उठा के ना हमने क्या कर लिया, एक लाइन का इक्वेशन लिख लिया। अब लाइन का इक्वेशन क्या होता है दो पॉइंट से, एक तो ये होता है कार्टेशियन फॉर्म में x two minus x one is equals to y minus y one upon y two minus y one, और ये क्या होता है z minus z one upon z two minus z one. ये तो कार्टेशियन फॉर्म में होता है। वेक्टर फॉर्म में क्या होता है, r vector is equals to a vector plus lambda b vector minus a vector. कोई भी उठा लो, चाहे तुम वेक्टर फॉर्म ले लो कार्टेशियन फॉर्म ले लो, एग्जैक्टली कोई फर्क नहीं पड़ता है। मान लो अगर हमने वेक्टर फॉर्म लिया तो r is equals to a vector क्या है, पहले पॉइंट, इस दो पॉइंट को हमने पी पॉइंट और क्यू पॉइंट को आ, हमने सेलेक्ट करके लाइन का इक्वेशन लिखा। तो ए वेक्टर क्या हो जाएगा, P point, P vector, P point का पोजीशन वेक्टर क्या है, five i cap plus five k cap plus lambda. B vector क्या होगा, मतलब क्यू पॉइंट का पोजीशन वेक्टर क्या होगा, two i cap plus j cap plus three k cap में सब्ट्रैक्ट करेंगे क्या, five i cap plus five k cap, ठीक है ना। तो ये आर वेक्टर क्या हो जाएगा, ये five i cap plus five k cap plus lambda, ये क्या हो जाएगा, two minus five minus three i cap plus j cap three minus five minus eight k cap. तो ये हमारा तो आ गया वेक्टर इक्वेशन, आ गया ना ये वेक्टर इक्वेशन। अब क्या है कि मान लेते हैं कि ये हमने क्या प्रूफ करना है, हमें प्रूफ करना है कि ये जो पॉइंट आर है ये इसी लाइन पे लाई करता है। ये जो पॉइंट आर है ये क्या करता है, इस लाइन पर लाई करता है। अब अगर ये लाइन पे लाई करेगा तो क्या होगा, एक बात समझो, बात को ध्यान से सुनो। हमें प्रूफ करना है कि ये जो पॉइंट आर है ये इस लाइन पे, ये तो लाइन का वेक्टर इक्वेशन आया ना, इस पर क्या करता है, ये लाई करता है। तो इसका ये मतलब है कि हमें लैम्डा का एक ऐसा वैल्यू मिल जाएगा, हमें लैम्डा का एक ऐसा वैल्यू मिलेगा जिस वैल्यू को यहाँ पे हम सब्स्टिट्यूट करेंगे तो ये जो आर पोजीशन वेक्टर है ना वो इसके इक्वल हो जाएगा। समझ में आ रही बात? हमें लैम्डा का एक ऐसा वैल्यू मिलेगा जिसको अगर हम यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करें तो फिर ये वेक्टर आ जाएगा।
तो प्रूफ हो जाएगा। लैम्डा के किसी एक वैल्यू के लिए ये पोजीशन वेक्टर आना चाहिए। अगर हम वेक्टर फॉर्म में सॉल्व कर रहे हैं तो तो मान लेते हैं कि ये लाई कर रहा है तो हमने क्या माइनस फोर आई इस पोजीशन वेक्टर को हमने ऐसे लिख लिया minus four i cap r vector को लिख लिया plus three j cap minus k cap. और यहाँ पे क्या है ये? ये है five minus three lambda i cap plus यहाँ पे क्या होगा? लैम्डा जे कैप, ठीक है, प्लस क्या होगा? Five minus eight lambda k cap. अब यहाँ से ये दोनों वेक्टर अगर इक्वल है तो फाइव माइनस थ्री लैम्डा किसके इक्वल होगा? माइनस फोर के। थ्री किसके इक्वल होगा? लैम्डा के। एंड माइनस वन किसके इक्वल होगा? फाइव माइनस एट लैम्डा के। तो यहाँ से क्या हो जाएगा? Five plus four upon three is equals to lambda. तो यहाँ से लैम्डा का वैल्यू क्या मिल गया? यहाँ से सिर्फ लैम्डा का वैल्यू निकालते हैं। यहाँ से हमें क्या मिला? नाइन बाई थ्री थ्री। अब देखना ये जो लैम्डा का वैल्यू मिला ना हमें थ्री, ये इसको भी सेटिस्फाई करेगा एंड इसको भी सेटिस्फाई करेगा गारंटी के साथ। देख लो minus one is equals to five minus eight into three डालो, ये क्या हो जाएगा? लैम्डा का वैल्यू आ रहा है ना थ्री। एक मिनट देखने दो, कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रहा है यहाँ पे। एक मिनट, यहाँ पे है ना थ्री के, थ्री के माइनस फाइव के, यहाँ पे थ्री के माइनस फाइव के बच्चे, यहाँ पे टू के आ रहा है, गलती हो गया मुझसे, ये टू के, तो यहाँ पे, यहाँ पे टू के होगा, ये भी टू लैम्डा होगा, तो यहाँ पे भी टू होगा। अब देख लो कर रहा है सेटिस्फाई, फाइव माइनस सिक्स कर रहा है ना सेटिस्फाई। इसका मतलब क्या है कि अगर हम लैम्डा का वैल्यू थ्री लें, अगर हम लैम्डा का वैल्यू यहाँ पर थ्री रखें तो ये जो पोजीशन वेक्टर मिलेगा ये किसके इक्वल मिलेगा? ये इस वेक्टर के इक्वल मिल जाएगा। तो हो गया पॉइंट आर जो है सेट, ये क्या कर रहा है, इसे स्ट्रेट लाइन पे लाई कर रहा है। देख लो लैम्डा का वैल्यू थ्री डाल के देखो तो एक बार, लैम्डा का वैल्यू ना तुम थ्री डाल के देख लो। आर वेक्टर क्या है, five i cap plus five k cap, lambda का वैल्यू थ्री डालो और यहाँ पे क्या है minus three i cap plus j cap minus two k cap. तो ये क्या आ जाएगा, आर वेक्टर क्या आ जाएगा, फाइव आई कैप और यहाँ से minus nine i cap plus three j cap और यहाँ से क्या आ रहा है five k cap and minus six k cap. तो ये क्या आ रहा है five minus four i cap plus three j cap and minus k cap. देख लो, ये नहीं आ रहा है position, four i cap plus three j cap minus k cap, इसके इक्वल नहीं आ रहा है, four i cap plus three j cap minus four k cap. तो एक लैम्डा का एक वैल्यू मिला ना हमें, जिसके क्रॉसपॉन्डिंग हमने लैम्डा का वैल्यू यहाँ पे डाला, तो ये जो पोजीशन वेक्टर आर किसके इक्वल आ गया, जो थर्ड पॉइंट है ना उसके पोजीशन वेक्टर के। इसका मतलब क्या है कि ये तीनों पॉइंट्स कोलिनियर है। हमने किया क्या, दो पॉइंट से एक लाइन का इक्वेशन ड्रॉ कर लिया, सॉरी लाइन का इक्वेशन हमने लिख लिया, फिर हमने क्या दिखा दिया कि जो तीसरा पॉइंट का जो पोजीशन वेक्टर है लाइन को सेटिस्फाई कर रहा है, तो बस हो गया। एक तो ये हो गया। दूसरा मेथड नंबर टू देख लो, ऐसे भी कर सकते हो तुम, मेथड टू ऐसे कर सकते हो, मेथड नंबर टू इसमें क्या कर सकते हो कि पी क्यू वेक्टर लिख लो, यही है ना, हमने ऐसे ही लिया ना यहाँ पे, ये इसको हमने बोल दिया पी वेक्टर, पी वेक्टर क्या है हमारा, five I cap plus five k cap. P के बाद क्यू हमने क्या लिखा, two i cap plus j cap plus three k cap, और आर हमने क्या लिखा, minus four I cap plus three j cap minus k cap. तुम क्या करो, पहले पी क्यू वेक्टर निकाल लो। पी क्यू वेक्टर क्या होगा, क्यू पॉइंट का position vector two i cap plus j cap plus three k cap minus P point का पोजीशन वेक्टर क्या होगा, five I cap plus five k cap. तो क्या होगा, two minus five minus three I cap plus j cap, three minus five minus two k cap. ये तो हमें क्या मिल गया, पी क्यू वेक्टर मिल गया। फिर क्यू आर वेक्टर निकाल लो, तो आर पॉइंट का पोजीशन वेक्टर क्या है, minus four I cap plus three j cap minus k cap minus Q point का position vector two i cap plus j cap plus three k cap minus four minus two minus six i cap, फिर क्या होगा, three minus J, three minus one minus, plus two j cap minus k और minus three minus four k cap, k cap ऐसे आ गया ना। अब यहाँ पे तुम एक काम करो, यहाँ पे टू कॉमन ले लो, क्या हो जाएगा, minus three I cap plus j cap minus two k cap. ये क्या मिल गया हमें, ये क्या मिल गया, ये पी क्यू वेक्टर नहीं मिल गया। तो हमें क्या मिला, Q R vector is equals to two times P Q vector. But ये जो पॉइंट क्यू है ना, इन दोनों वेक्टर पे कॉमन है, तो पॉइंट क्यू दोनों वेक्टर पे कॉमन है, इसका क्या मतलब है, इसका ये मतलब, इसको तुम ऐसे भी लिख सकते हो minus two Q P vector.
मतलब ये क्यू आर वेक्टर है, यहाँ से क्यू है, ये आर वेक्टर है, और दूसरा क्या है हमारा? क्यू पी वेक्टर, ये क्यू है, ये पी पॉइंट, अपोजिट डायरेक्शन में है ना, बीच में माइनस है ना, अपोजिट डायरेक्शन में, तो क्यू दोनों पे कॉमन है। इसका मतलब क्या होगा, ये जो क्यू आर वेक्टर जो हमें मिल रहा है minus two Q P vector, ये क्या इम्प्लाई कर रहा है, points P Q and R are collinear, ये इम्प्लाई कर रहा है। बस हो गया बच्चों। क्वेश्चन नंबर फाइव में आ जाओ। क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर फाइव में बोल रहा है कि find the points on the line. इस लाइन पे हमें वो पॉइंट चाहिए at a distance three root two from the point. मतलब क्या बोल रहा है, मतलब ये बोल रहा है कि इस पॉइंट पर हमें, इस पॉइंट पर, इस लाइन पर हमें वो पॉइंट चाहिए, ये लाइन का इक्वेशन है ना, इस लाइन पर हमें वो पॉइंट चाहिए, मतलब ऐसे समझ जाओ कि लाइन का इक्वेशन है, मतलब ये लाइन का x plus two upon three is equals to Y plus one upon two is equals to Z minus three upon two. हमें इस लाइन पे वो पॉइंट चाहिए, मान लो कि ये पॉइंट ए चाहिए जिसका डिस्टेंस एक ये गिवन पॉइंट है ना वन टू थ्री, मान लो ये बी पॉइंट है वन टू थ्री, इससे डिस्टेंस क्या हो, ये डिस्टेंस क्या हो थ्री रूट टू यूनिट हो। हमें ये पॉइंट का कोऑर्डिनेट चाहिए, ये पॉइंट का कोऑर्डिनेट चाहिए, ठीक है। तो क्या करेंगे, मान लेंगे कि लेट, अब ये मैंने तुमको याद करो पिछले वीडियो लेक्चर में क्या बताया था कि इस लाइन पर अगर हमें किसी भी रैंडम पॉइंट का कोऑर्डिनेट चाहिए तो हम क्या करते हैं, अगर हमें लाइन पे किसी भी रैंडम पॉइंट का कोऑर्डिनेट चाहिए तो हम क्या करते हैं, x plus two upon three, ये क्या है y plus one upon two, और यहाँ पे क्या है z minus three upon two, इसको हमने लैम्डा मान लिया। यहाँ से हम अगर x का वैल्यू निकालेंगे तो x का वैल्यू क्या होगा, minus two plus three lambda, y का वैल्यू क्या होगा minus one plus two lambda, and z का वैल्यू क्या होगा थ्री प्लस टू लैम्डा। तो ये जो पॉइंट है ना minus two plus three lambda, minus one plus two lambda and three plus two lambda, three plus two lambda, ये क्या है, ये जो है कोऑर्डिनेट ऑफ एनी, ये क्या है coordinate of any arbitrary point, sorry on the line ये लाइन पे किसी भी रैंडम पॉइंट का कोऑर्डिनेट है। ये बात आ रही है समझ में? लाइन पे किसी भी रैंडम पॉइंट का कोऑर्डिनेट है। अब रैंडम क्यों है? बिकॉज़ लैम्डा का वैल्यू चेंज करते जाओगे ना तो लाइन के डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स आते जाएँगे। ये सब जो रैंडम पॉइंट है ना, इसका कोऑर्डिनेट आते जाएँगे। हमने मान लिया कि लेट जो गिवन पॉइंट है, उसको हमने एज्यूम कर लिया कि let A minus two plus three lambda minus one plus two lambda और three plus two lambda be the point on the line be the point on the line हमने मान लिया सच डैट जो गिवन पॉइंट उसे क्या बोला B such that A B is equals to A B is equals to three root two ठीक है। अब अगर ऐसा है तो फिर क्या होगा बताओ? ए पॉइंट और बी पॉइंट के बीच में हम लोग डिस्टेंस फॉर्मूला लगा देते हैं। बी पॉइंट क्या हमारे पास? बी पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या है? वन टू थ्री ये है ना बी पॉइंट का कोऑर्डिनेट तो ए और बी के बीच में डिस्टेंस फॉर्मूला लगा देते हैं। ए बी क्या हमारा? थ्री रूट टू है। तो ए बी डिस्टेंस फॉर्मूला लगाएँगे तो क्या होगा? Minus two plus three lambda minus one whole square plus क्या होगा? Minus one plus two lambda minus two whole square plus क्या होगा? Three plus two lambda minus three का whole square is equals to three root two. दोनों साइड स्क्वायरिंग कर दिया तो क्या हो जाएगा? Minus three plus three lambda का होल स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा? Minus three plus two lambda का होल स्क्वायर और ये क्या हो जाएगा? टू लैम्डा का whole square is equals to eighteen. Three common लेंगे तो नाइन, ये क्या हो जाएगा? Lambda minus one whole square. चलो इतना करने से अच्छा है इसको ना हम लोग, चलो थ्री कॉमन ले लिया, नाइन हो गया लैम्डा माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस या माइनस अंदर कॉमन ले लिए, ये क्या है? टू लैम्डा माइनस थ्री का whole square plus four lambda square is equals to eighteen, ऐसे हो जाएगा ना। तो ये क्या हो जाएगा? Nine lambda square minus eighteen lambda plus one plus one नहीं प्लस नाइन प्लस ये क्या हो जाएगा? Four lambda square minus twelve lambda plus nine plus four lambda square is equals to eighteen, ये आ जाएगा। अब nine plus four plus four, ये क्या आ रहा है? Eight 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 seventeen lambda square, ठीक है। माइनस एटीन माइनस ट्वेल्व क्या हो जाएगा? माइनस थर्टी लैम्डा, और ये नाइन प्लस नाइन क्या हो जाएगा? Eighteen is equals to एटीन ऐसे हो गया, ये कैंसिल हो गया। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, लैम्डा कॉमन लेंगे तो क्या होगा, seventeen lambda minus thirty is equals to zero. तो यहाँ से हमें लैम्डा की वैल्यू एक तो ज़ीरो मिल गई और एक क्या मिल गई, थर्टी अपॉन सेवनटीन। ये दो लैम्डा की वैल्यू मिल गई ना। इसका मतलब क्या है कि ऐसे दो पॉइंट्स हैं, ठीक है, लाइन पे ऐसे दो पॉइंट्स हैं जिस पॉइंट से इस पॉइंट का डिस्टेंस क्या है, थ्री रूट टू। अब तुम बोलोगे ऐसे दो पॉइंट कहाँ से आ गए, यहाँ से हो गया, एक पॉइंट यहाँ होगा, एक पॉइंट यहाँ होगा। मान लो कि ए डैश पॉइंट है, ए डैश से बी, ये भी डिस्टेंस तो थ्री रूट टू हो सकता है। तो एक बार कैसे पॉइंट कैसे निकालोगे, हमारा पॉइंट तो ये था ना, ये था ना पॉइंट। एक बार लैम्डा का वैल्यू ज़ीरो डाल दो तो पहला पॉइंट आ जाएगा, फिर लैम्डा का वैल्यू दूसरी जब बार में क्या डाल दो, थर्टीन, थर्टी अपॉन सेवनटीन डाल दो। चलो डालते हैं, हमारा पॉइंट क्या है, पॉइंट क्या है, सॉरी पॉइंट क्या है, A minus two plus three lambda, minus two plus three lambda और क्या है, minus one plus two lambda, minus one plus two lambda, three plus two lambda, three plus two lambda. Lambda का put lambda is equals to zero, lambda का वैल्यू ज़ीरो डाल दो तो ये पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या आ जाएगा, minus two minus one and three. फिर यहाँ पे क्या करो, इसी में put lambda is equals to, put lambda is equals to thirty upon seventeen डाल दो। अब ये कैलकुलेट करना है, यहाँ पे minus two plus three into thirty upon seventeen और ये हो जाएगा minus one plus two into thirty upon seventeen और ये हो जाएगा three plus two into thirty upon seventeen. तो क्या हो जाएगा, minus two plus ninety by seventeen minus one plus sixty by seventeen और three plus sixty by seventeen. ये क्या हो जाएगा, ninety minus thirty four by seventeen और sixty minus seventeen upon seventeen और ये हो जाएगा fifty one plus sixty by seventeen. तो कोऑर्डिनेट क्या आ जाएगा, फिफ्टी सिक्स बाई सेवनटीन और ये क्या आ जाएगा फोर्टी थ्री बाई सेवनटीन और ये one hundred eleven by seventeen. ये आंसर हो गया, एक तो ये आंसर हो गया, एक तो ये कोऑर्डिनेट आ गया, दूसरा ये कोऑर्डिनेट आ गया, अब दो आंसर हो गया ना, एक तो ये आंसर हो गया, देखिए मतलब दो पॉइंट्स मिल गए ना हमें लाइन पे, जिससे इस पॉइंट का डिस्टेंस क्या है हमारे पास थ्री रूट टू। ठीक है फिर ओके।